जी हाँ स्टूडेंट्स, फाइनली Breaking News आ गया। CA foundation September 2024 में एग्जाम देने वाले हो। ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन वाला सेक्शन पे ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। क्या रिलीज किया गया? फाइनली CA foundation September 2024 का गाइडेंस नोट को रिलीज किया गया। सबसे पहले ये न्यूज को Chartered Studies कवर कर रहा है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दीजिए। टोटल 12 पेज का ये नोटिफिकेशन है। सिंपल एंड शॉर्ट लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर देंगे। अगर आप लोग ज्यादा कमेंट करोगे तो डिटेल में वीडियो बना देंगे। सबसे पहला पॉइंट में क्या लिखा हुआ है कि अगर आपको CA foundation September 2024 के एग्जाम में अपीयर करना है तो ऑन या बिफोर 1 मई 2024, यानी कि 1 मई 2024 तक बच्चों अगर आप लोग इसमें रजिस्ट्रेशन कर लिए होंगे then आप CA foundation September 2024 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हैं। डाउट आ सकता है, 1 मई तक रजिस्ट्रेशन कर लिए लेकिन हमें सितंबर का एग्जाम नहीं देना। सितंबर के बाद कब एग्जाम हो रहा है? जनवरी 2025 में। तब जाकर सितंबर के बाद एग्जाम कब हो रहा है? जनवरी 2025 में। तो हमें सितंबर का एग्जाम नहीं देना, तो क्या करना होगा? बस आप लोग सितंबर का एग्जाम फॉर्म फिल नहीं कीजिएगा, जिन बच्चों को सितंबर का नहीं देना। I hope कि डाउट क्लियर हो गया। एक और डाउट आ सकता है, क्या मैं रिपीटर हूं, क्या हमें भी दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना होगा? जवाब है जी नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा। रिपीटर को रजिस्ट्रेशन दोबारा से नहीं करना होता, डाउट क्लियर। इसके अलावा सीपीटी के बच्चे, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। सीपीटी के अगर बच्चे हो then आपको एग्जाम फॉर्म फिल करने से पहले कन्वर्जन करना होगा फाउंडेशन कोर्स में। डाउट आ सकता है सीपीटी कहते किसको है, तब आप सीपीटी के स्टूडेंट्स हो ही नहीं सकते। बहुत पहले जब सीपीटी कोर्स हुआ करता था, बच्चे सीपीटी कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर दिए थे और वो सीपीटी पास नहीं किए थे। अब तो सीए फाउंडेशन हो रहा है ना, तो सीए फाउंडेशन कोर्स में कन्वर्जन करना होगा। डाउट क्लियर। इसके अलावा अगर आपको CA foundation September 2024 के एग्जाम में अपीयर करना है then आपको क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना होगा। कहां पे अपडेट करना होगा? ssp portal पे। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। अगर आप अपडेट नहीं करोगे, ऐसा हो सकता है कि आप लोग बिना अपडेट किए हुए CA foundation September 2024 का एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो, लेकिन आगे चल करके अगर आपका अपडेट नहीं होगा तो CA foundation September 2024 का एडमिट कार्ड रिलीज नहीं होगा। डाउट आ सकता है, मेरा अपडेट है क्या दोबारा से करना? आपका अगर एक बार अपडेट हो चुका है ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, तो आपको दोबारा से एडमिट कार्ड नहीं करना। क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट then आपको दोबारा से नहीं करना। सिंपल सा बात है, अपने मन में सोचना है क्या हमारे पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट है, ये सोचते रहो। जवाब होगा हाँ है, अपडेट कर दो। सोचना है क्या हमारे पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट नहीं है तो क्या है, तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड है, जवाब होगा हाँ है, तो अपडेट कर दो। दोनों में से कोई चीज नहीं है, आप अपीयर ही नहीं कर सकते, छोड़ दो पढ़ाई, जनवरी में एग्जाम देना। सिंपल सा बात है, डाउट मत पूछना कि दोनों चीज नहीं है then आप पढ़ाई छोड़ दो सितंबर का, आप सीधा जनवरी का पढ़ाई करो, जनवरी में अपीयर कर सकते हो। दोनों बोलता है दोनों में से कोई नहीं है, कैसे अपीयर कर, नहीं अपीयर कर सकते। दोनों में से कोई एक चीज होना चाहिए तब जाकर के सितंबर का पढ़ाई करो, सितंबर में दे सकते हो। कोई चीज नहीं है दोनों में से चाहे क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड या नहीं तो क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट, आपका अटेम्प्ट सितंबर बन ही नहीं सकता, अटेम्प्ट चला जाएगा जनवरी 2025। आई होप कि डाउट क्लियर हो रहा होगा। इसके अलावा एक और डाउट आता है, हम लोग अपडेट कर चुके हैं, क्या दोबारा से करना? जवाब है जी नहीं, दोबारा से नहीं करना होता है। अगर आपने क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट कर रखा है, अच्छी बात है, क्या हमें एडमिट कार्ड अपडेट कर रखा, क्या हमें मार्कशीट भी अपडेट कर देना चाहिए? देखो बच्चों, अगर आपके पास समय है क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट कर दो, नहीं समय है ट्वेल्थ के एडमिट कार्ड के बेस पे आप प्रोविजनल तौर पे एग्जाम दे सकते हैं, सीए फाउंडेशन का रिजल्ट आ जाएगा। जब आप लोग सीए इंटरमीडिएट में जाओगे उस समय रजिस्ट्रेशन करते समय क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट कर देना। सिंपल सा बात है, डाउट क्लियर हो रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में थैंक यू लिखिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। होप की डाउट क्लियर हो गया। इसके अलावा बच्चों, अगर आपको सीए फाउंडेशन सितंबर 2024 का एग्जाम फॉर्म फिल करना है, गाइडलाइन के हिसाब से फोटो और सिग्नेचर अपडेट नहीं है ssp portal पे, देन अपडेट कर दीजिए। डाउट आ सकता है क्या है गाइडलाइन, मैंने वीडियो बना रखा है, गाइडलाइन क्या है, कैसे फोटो और सिग्नेचर को अपडेट करना। एक और डाउट आ सकता है, क्या हम लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं, बाद में फोटो और सिग्नेचर को अपडेट कर सकते हैं? जिसका जवाब है जी हाँ, आपका मन, आप एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब इस थोड़ा सा नीचे आओगे, सेकेंड पेज पे क्या लिखा हुआ है, कुछ इंपॉर्टेंट डेट लिखा हुआ है कि रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट 1 मई 2024 है, ठीक है, सितंबर 2024 के लिए डेट जा चुका है। और हाँ, एग्जाम फॉर्म फिलिंग सितंबर 2024 सीए फाउंडेशन का कब से स्टार्ट हो रहा है? 28 जुलाई 2024 से सुबह के 10 बजे 11 बजे तक Chartered Studies के चैनल पे वीडियो आ जाएगा, उसको देख के ही आपको एग्जाम फॉर्म फिल करना है। कसम खाना है, कसम खाना है कि हमें Chartered Studies का वीडियो देख के एग्जाम फॉर्म फिल करना। क्यों मैं बोल रहा हूं, बहुत सारे बच्चे मिस्टेक कर देते हैं, उनका एप्लीकेशन पेंडिंग में चला जाता है, फेल्ड हो जाता, उनको पता नहीं चलता, बाद में जब लास्ट डेट चला जाता है तो मेरे पास डाउट पूछते हैं और उनका अटेम्प्ट ही चला जाता है। ये गलती आपको नहीं करना है बच्चों, आपको क्या करना है, Chartered Studies आपके लिए मेहनत करता है तो सपोर्ट करो, कम से कम एग्जाम फॉर्म फिलिंग वाला वीडियो सिर्फ और सिर्फ Chartered Studies का ही देखेंगे, कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना। 28 जुलाई को सबसे पहले यूट्यूब पे, पूरे यूट्यूब पे Chartered Studies अपलोड कर देगा। वो भी हमेशा पुराना वीडियो अपलोड नहीं करता, नया वीडियो लाइव डेमो लाता है। कुछ लोग क्या करते हैं, पुराना अपडेट कर देते, Chartered Studies कभी पुराना पुराना अपडेट नहीं करता। चल इस बात पे तो वीडियो को लाइक कीजिए। इसके अलावा एग्जाम फॉर्म फिल करने का क्या है आखिरी डेट, 10 अगस्त 2024 आखिरी डेट है। क्या है आखिरी डेट? 10 अगस्त तक आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं without late fine. With fine आप लोग कब तक एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं? 13 अगस्त 2024। आई होप कि डाउट क्लियर हो गया। जब आप एग्जाम फॉर्म फिल कर लोगे ना, बाद में आपको मन करेगा नहीं हमको सेंटर चेंज करना, तो आप करेक्शन विंडो ओपन होगा 14 अगस्त से लेकर के और 16 अगस्त के बीच में, जहां पे आप सेंटर और मीडियम को चेंज कर सकते हैं। मेरा ऐसा मानना है भाई, मेरे मेरा ऐसा मानना है कि आपको पहले से मेंटली प्रिपेयर होना चाहिए, आपको कहां एग्जाम देना, किस मीडियम में एग्जाम देना, बाद में क्यों चेंज करने का जरूरत हुआ। हाँ, कुछ रेयर केस इमरजेंसी आता है, देन ऐसे लिए ये ओपन होता है। नहीं हम ग-, हड़बड़ हड़बड़ में जल्दबाजी में सेंटर मीडियम गलत सेलेक्ट कर लिया, बाद में हम उसको सही करना, परेशान हो जाओगे। बता रहे हैं आपके लिए, आप लोग एकदम सही तरीके से एग्जाम फॉर्म फिल करना Chartered Studies का वीडियो को देख करके आपके लिए बच्चों बोल रहे हैं, क्योंकि बिना टेंशन आपको एग्जाम देना है सितंबर 2024 का। इसके बाद बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा गया, आप लोग चाहो तो इसको देख सकते हो। और इसके अलावा आपके एग्जाम के बारे में बताया गया है कि पहला पेपर अकाउंट्स का तेरह सितंबर को हो रहा है, दूसरा पेपर लॉ का आपको पंद्रह सितंबर को हो रहा है, तीसरा पेपर मैथ्स को आपको 18 सितंबर को हो रहा है, चौथा और आखिरी पेपर आपको 20 सितंबर 2024 को हो रहा है। इसके बाद, इसके बाद मैंने तो बता दिया। एग्जाम फी का बात किया जाए, exam fee fifteen hundred all over India में, और आपको लोग काठमांडू नेपाल ये सब सेंटर पे बाईस सौ रुपया, अदर तीन सौ पच्चीस डॉलर। आई होप कि डाउट क्लियर हो गया, आपके स्क्रीन पे भी शो कर रहा होगा। इसके अलावा, इसके अलावा इंपॉर्टेंट आप चाहो तो इसको रीड कर सकते हो। मैं Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे ये पूरा पीडीएफ को शेयर कर रहा हूँ। एडमिट कार्ड जो सीए फाउंडेशन सितंबर 2024 का एडमिट कार्ड आपके एग्जाम से 14 से 15 दिन पहले रिलीज होगा। इस बात पे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, क्या करना है, इस सब के बारे में Chartered Studies पे छोड़ दो, रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो। आम फॉर्म में अगर मिस्टेक कर देते हो सिर्फ सेंटर और मीडियम के अलावा, सेंटर और मीडियम में गलती होता है उसको सही कर सकते हो करेक्शन विंडो, इसके अलावा कोई चीज करेक्शन विंडो में सही नहीं कर सकते। तो बेटर है कि Chartered Studies का वीडियो आएगा, उसको देख करके आपको एग्जाम फॉर्म फिल करना है। क्लियर हो गया, जितना भी मुझे समझाना था समझा दिए। ज्यादा कमेंट करोगे पूरा डिटेल गाइडेंस नोट पे वीडियो बना दे तो मैं बना दूंगा। वैसे ये गाइडेंस नोट का पीडीएफ मैं शेयर करने वाला हूं Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम पे सर्च करना है Chartered Studies. और हाँ स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स Chartered Studies यूट्यूब पे पूरे मात्र एक ऐसा चैनल है जो सीए रिलेटेड सबसे पहले और सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। बहुत सारे लोग आते हैं जो कॉपी करते हैं Chartered Studies को, Chartered Studies जितना मेहनत करना नहीं चाहते, झूठ मूठ का क्रिटिसाइज करते रहते हैं। Chartered Studies को सिर्फ और सिर्फ आपका प्यार चाहिए, बाकी जाए बाहर में कोई मतलब नहीं। लेकिन आप लोगों को करना क्या है, सपोर्ट करना है। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी अपडेट न्यूज मिस ना हो पाए। प्लीज बच्चों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि सितंबर 2024 एग्जाम तक अच्छे से एग्जाम दिलवाना ये काम सिर्फ और सिर्फ Chartered Studies का है। कोई दिक्कत नहीं आने देंगे जब तक Chartered Studies है। तो प्लीज बच्चों सब्सक्राइब कीजिएगा। सीए रिलेटेड एक ही मात्र चैनल है यूट्यूब पे जो सबसे पहले अपडेट करता है, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बाकी कल के डेट में एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, सीए फाउंडेशन सितंबर 2024 का वीडियो देखने को मिल जाएगा। आपको फेक चैनल से अलर्ट रहना है बच्चों, सब्सक्राइब कीजिएगा। Chartered Studies का जो थंबनेल होता है, बैकग्राउंड में जो लिखा होता है, सब के सब कॉपी करता है सब, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ प्यार करना है Chartered Studies से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।